सो स्मार्ट वॉच के बजट रेंज का जो सेगमेंट है उसके अंदर जो फायरबोल्ट ये जो ब्रांड है वो बहुत सारी अच्छे अच्छे स्मार्ट वॉचेस लॉन्च कर रहा है। तो बजट रेंज के अंदर इनकी और एक स्मार्ट वॉच बहुत ही जल्द लॉन्च होने वाली है जो कि कुछ Fire-Boltt Avalanche है या कुछ इस तरीके से इसका नाम है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इसी स्मार्ट वॉच को डिटेल में एक्सप्लोर करने वाले हैं। इसके स्पेसिफिकेशंस क्या, इसके प्राइस है, क्या इसके बेस्ट फीचर्स है और ये स्मार्ट वॉच आपको बाय करनी चाहिए या फिर नहीं, इसी के बारे में भी बात करेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल बात करें इस स्मार्ट वॉच के डिजाइन की तो आपको प्राइस के हिसाब से ओवरऑल बहुत ही बढ़िया डिजाइन देखने मिलता है और ये स्मार्ट वॉच इतने सारे कलर्स के अंदर अवेलेबल है। स्मार्ट वॉच की बिल्ड क्वालिटी ठीक ठाक होने वाली है और इस साथ I P sixty seven rating भी आपको देखने मिलती है। डिस्प्ले की बात करें तो 1.28 इंचेस का डिस्प्ले है जिसकी क्वालिटी आपको अच्छी देखने मिलती है, लेकिन साइड में थोड़े से बड़े बेजल्स होने वाले हैं। ब्लूटूथ कॉलिंग का फीचर है और इस स्मार्ट वॉच के अंदर आप कुछ कॉन्टैक्ट सेव करके भी रख सकते हैं। बैटरी लाइफ की बात करें तो नॉर्मल यूज करते तो फोर टू फाइव डेज के आसपास चल जाएगी। अगर आप कॉलिंग फीचर के साथ यूज करते हो तो एक से दो दिन के आसपास चल जाएगी। हेल्थ रिलेटेड आपको सारे मेन मेन ट्रैकर्स देखने मिलते हैं, जैसे कि हार्ट रेट मॉनिटर है, एस पी टू है, स्लीप ट्रैकिंग है और इस साथ वुमेन्स हेल्थ ट्रैकिंग का फीचर भी आपको देखने मिलता है। और इस साथ थोड़े बहुत स्पोर्ट्स मोड्स भी आपको इस स्मार्ट वॉच के अंदर देखने मिलता है। इनबिल्ट कुछ गेम्स है, रोटेटिंग क्राउन है और इस स्मार्ट वॉच के अंदर आपको सेडेंटरी रिमाइंडर भी आपको देखने मिलता है। स्मार्ट फीचर्स जैसे कि smart notification, camera shutter button, weather information, music control, इस टाइप के फीचर्स भी आपको देखने मिलता है। यूटिलिटी फीचर्स जैसे कि टाइमर सेट करना, अलार्म सेट करना, स्टॉप वॉच लगाना, इस टाइप के फीचर्स भी है। बहुत सारे वॉच फेसेस है और इस स्मार्ट वॉच के अंदर आप कस्टमाइज्ड वॉच फेसेस भी सेट कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इस स्मार्ट वॉच के कुछ बेस्ट फीचर्स की, जिस वजह से अगर आप इस स्मार्ट वॉच को बाय करना चाहते हैं तो कंसिडर कर सकते हैं। इस स्मार्ट वॉच की एक ही बात मुझे सबसे बेस्ट लगी, एक है इसका डिजाइन और मेटेलिक स्ट्रैप्स। बाकी की सारी चीजें आपको एवरेज ही देखने मिलती है। अगर ये स्मार्ट वॉच डेढ़ से दो हजार रुपए के बजट में लॉन्च होती है तो ओवरऑल अच्छी स्मार्ट वॉच है। आप इस स्मार्ट वॉच को चेकआउट कर सकते हैं, पिन कमेंट के अंदर लिंक है। टिल then आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं ऐसी अगली वीडियो में।